नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं News18 Madhya Pradesh Chattisgarh. आज बात उस खबर की जो सीधे आपकी सांसों से जुड़ी है। तो सांसों पर संकट आने से रोकना है तो अगले आधे घंटे तक कहीं मत जाइएगा। याद कीजिए, दिल्ली एनसीआर और दुनिया से आई स्मॉग pollution की खबरें कुछ साल पहले तक Madhya Pradesh और Chattisgarh के लिए कहां मायने रखती थी। सभी को लगता था हरी भरी धरती और जंगल की गोद में बसे देश के दिल के लिए यह हाल फिलहाल का मसला नहीं है, लेकिन बस यहीं पर चूक हो गई। Madhya Pradesh इतनी तेजी से गैस चैम्बर में बदलने लगा है, खुद जिम्मेदारों ने भी नहीं सोचा होगा। MP के शहरों की आबो आबो हवा जो है तेजी से खराब हो रही है, सांसों पर संकट दिन के हिसाब से बढ़ रहा है। बताएं आपको, सबसे ज्यादा खराब हवा Gwalior की है। यहां AQI 345 पर पहुंच चुका है। संस्कारधानी की हम बात करें तो यहां पर हवा का AQI 310 दर्ज हुआ है। पांच शहर ऐसे हैं जहां सांसों की चिंता रॉकेट की रफ्तार से बढ़ रही है। यहां का AQI 200 के ऊपर जा चुका है। राजधानी भोपाल में 260, सबसे साफ इंदौर 208, तो वहीं बाबा महाकाल की नगरी की हम उज्जैन की बात करें 203 पहुंच चुका है AQI। पीथमपुर की बात करें 203, कटनी की बात करें तो 225 और इनके ठीक पीछे पीछे चल रहे हैं मंडीदीप 186, रतलाम 166 और सागर का AQI 124 पर पहुंच चुका है। देखिए, अच्छी खबर यह है कि सतना में अभी भी हवा साफ है। सतना का AQI एक नवासी है तो मैहर में AQI 92 है। लेकिन इन आंकड़ों को बताने का मतलब डराना नहीं है, ये समझाना है कि आग लगने पर कुआं खोदने का इंतजार नहीं करना है, बल्कि आपसे सभी से अपने अपने हिस्से की जिम्मेदारी पूरी ईमानदारी से निभाना शुरू कर देनी है, वरना बहुत देर ना हो जाए। चलिए शुरू करते हैं चर्चा का दौर। हवा लगातार खराब हो रही है और इसे लेकर अब चिंता की स्थिति भी बनी हुई है। एनजीटी भी जो है लगातार चेतावनी दे रहा है इस पर, पर स्थितियां हम देख रहे हैं लगातार बिगड़ती जा रही है। और अब Madhya Pradesh की हवा, जिसे शांति का टापू, स्वच्छता में भी आगे कहा जाता है, वहां की हालत, आबो हवा किस तरह खराब हो रही है, ये तस्वीरें दिखाने के लिए काफी हैं।
हमारे साथ खास चर्चा के लिए खास मेहमान भी जुड़ेंगे। सबसे पहले जुड़ चुके हैं किशन सूर्यवंशी जी, भोपाल नगर निगम अध्यक्ष है। किशन जी, बहुत स्वागत है आपका। शांति का टापू Madhya Pradesh और राजधानी की हम बात करें तो यहाँ पर भी स्वच्छता अच्छी है, राजधानी सबसे अच्छी राजधानी कही जाती है। आखिर स्थितियां जिस तरह बिगड़ रही हैं भोपाल की, हम देख रहे हैं AQI लेवल खराब हो रहा है, आखिर इसके पीछे क्या वजह हम माने?
देखिए, भोपाल राजधानी होने के कारण कई प्रोजेक्ट्स भी यहाँ पर काम कर रहे हैं, बड़े प्रोजेक्ट वर्किंग में हैं और उनके कारण भी कई बार ऐसी नौबत आती है कि धूल बहुत उड़ती है और इस प्रकार की चीज़ों को हमें देखने को मिलता है। तो निश्चित रूप से अभी नगर निगम ने भी उस पर सार्थक कदम उठाए हैं, बिल्डरों को भी नोटिस भी दिए हैं, पेनाल्टी भी लगाई है और निर्देश भी दिए हैं कि आप ग्रीन नेट लगा करके अपने निर्माण प्रोजेक्ट्स को पूरा करें और जिन बिल्डरों ने इस प्रकार की पूर्ति नहीं की थी उन पर कार्रवाई करने का काम भी किया है। तो ओपन में तंदूर को भी जलते थे, उन पर भी नगर निगम ने बहुत सख्ती से कार्रवाई की है। हमारे जो व्हीकल हैं उनको हमने सीएनजी में कन्वर्ट करने का काम किया है। नगर निगम भोपाल ने बड़ी लार्ज स्केल पर प्लांटेशन करने का लगातार काम कर रही है। तो भोपाल नगर निगम लगातार इस बात के प्रयास कर रही है कि हमारे भोपाल का जो वातावरण है बहुत ही अच्छा रहे और लोगों को सुकून की सांस यहाँ लेने को मिले।
सर, हम देख रहे हैं आंकड़ों की अगर हम बात करें, जिस तरह आंकड़ा लगातार बढ़ रहा है, AQI लगातार खराब होता हुआ नजर आ रहा है, ऐसा नहीं लगता कि आने वाले दिनों में स्थितियां और ज्यादा खराब होंगी? क्योंकि अब तो ठंड आ रही है और ज्यादा स्थितियां खराब होती हुई नजर आएंगी। दिवाली बीत चुकी है, उसका बाद के बाद उसके पहले का भी AQI हमने देखा, बाद का भी देखा। अब जिस तरह से आगे बढ़ रहे हैं हम ठंड की ओर, किस तरह की तैयारी हम माने?
देखिए, नगर निगम जहाँ तक धूल को नियंत्रित करना है, प्रदूषण को नियंत्रित करने का काम है, चाहे रोड रोड स्वीपिंग मशीन जो हमारी है उसको लगातार चला करके हम धूल को नियंत्रित करने का काम कर रहे हैं, ये काम भी नगर निगम कर रही है। आप देखेंगे वाटर फॉगर के माध्यम से भी हम नगर निगम काम कर रहा है कि शहर की सड़कों पे आपने नगर निगम के इस प्रकार के टैंकर देखे होंगे जो पानी का छिड़काव कर रहे हैं, जिससे कि हवा में शुद्धता रहे और धूल के कारण और प्रदूषण उसको डाइल्यूट हो सके। तो लगातार नगर निगम अपने हिस्से की जवाबदारी कर रही, चूँकि हम बहुत तेज़ी से मेट्रो सिटी की तरफ बढ़ रहे हैं तो इसलिए यहाँ पर नंबर ऑफ व्हीकल बढ़ते चले जा रहे हैं। तो हमें वैकल्पिक ऊर्जा के भी स्रोतों पर विचार करना पड़ेगा। हमारी मोटर व्हीकलें जो है, गाड़ियाँ हैं, वो भी प्रदूषण का एक बड़ा, बड़ा स्रोत है। निश्चित रूप से हम सब की, नागरिक की भी ये जवाबदारी बनती है कि हम आने वाले समय में वैकल्पिक जो ऊर्जा से चलने वाले वाहन हैं उनको ज़्यादा स्वीकार करें, तो निश्चित रूप से हम सब भी इसमें एक बहुत महत्वपूर्ण भूमिका का निर्वहन कर सकेंगे।
देखिए, आपने आपने कहा कई सारे कदम उठाए जा रहे हैं, पर वही बात है, कदम तो उठाए जा रहे हैं पर कितने प्रभावी हैं ये कदम, ये शायद बयां कर रहा है AQI जिस तरह से लगातार बढ़ रहा है और लोगों को सांस की दिक्कत होने लगी है, बच्चे बुजुर्ग बहुत ज्यादा परेशान होने लगे।
आम नागरिकों से मेरा आग्रह है।
फिर से आपके पास लौटूंगी मैं, जगत बहादुर सिंह जी जुड़ गए हमारे साथ, महापौर हैं जबलपुर से। जगत जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका News18 Madhya Pradesh Chattisgarh पर। जबलपुर की संस्कारधानी की आबो हवा पूरी तरह से खराब होती नजर आ रही है, आखिर किसे दोष देंगे आप, कहां कमी रह गई?
देखिए, अभी तो Madhya Pradesh में हमारे यहाँ आचार संहिता है, फिर भी जवाबदारी तो हम लोगों की ही है। और अगर इसे बहुत अच्छे से देखें तो हम लोगों ने पिछले बार जो हमारी रैंकिंग थी वो साठ की थी और इस साल जब हमारी रैंकिंग आई थी AQI की तो वो हमारी थर्टीन्थ रैंकिंग आई थी। बहुत इम्प्रूवमेंट हुआ है, लेकिन अभी भी बहुत सारी गुंजाइश बाकी है और हम लोग निरंतर उस पर कोशिश कर रहे हैं। बहुत सारे पैरामीटर्स हैं जिस पे हमको काम करना है। आज 250 के आसपास हमारी है AQI, जो नहीं होना चाहिए। एक कारण है डेवलपमेंट का, जब हमारे यहाँ फ्लाईओवर्स बन रहे हैं उसके कारण जो सड़कें हैं, एक वो कारण है। और धीरे धीरे हम लोगों को और सुधार करने की आवश्यकता है। हमारे को जो हमारे ईंधन वाले गाड़ियाँ हैं इनको कम करना पड़ेगा। हमारे जितने ट्रांसपोर्ट्स हैं वो हमको बढ़ाने होंगे। हम लोग बसेस बढ़ा रहे हैं, इलेक्ट्रिकल बसेस जो हैं करीब 100 एसी इलेक्ट्रिकल बसेस हम लोग जबलपुर में लाने के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट से हमारी बात चल रही, स्टेट गवर्नमेंट से बात चल रही थी। आचार संहिता खत्म होगी, इसके बाद हम लोग ज़्यादा ताकत से इस काम में आगे आएंगे और हम लोग निश्चित तौर पर इसको ठीक करेंगे।
प्रयास सब जगह से हो रहे हैं और दावे वादे सब किए जाते हैं। देखिए, यहाँ पर मेरा एक सवाल है, इतने सारे वादे दावे जो है वचन पत्रों में कर दिए गए, पर वचन पत्रों में क्या शुद्ध हवा का वादा किया गया? ये बड़ा सवाल है, पर इस पर ध्यान कोई नहीं देता, क्योंकि अगर आम जनता जिंदा रहेगी, लोग जिंदा रहेंगे, ढंग से सांस ले पाएंगे, तभी तो वोट कर पाएंगे ना, तभी तो जीत पाएंगे ना, तभी तो बन पाएंगे ना कुछ। आखिर ऐसे वादे क्यों नहीं होते, इन पर काम क्यों नहीं होता है?
निश्चित तौर पर निश्चित तौर पर ये तो सबसे ज़रूरी चीज़ों में से एक है। हवा और पानी तो ये तो सबसे इम्पोर्टेंट काम है हम सबके लिए। मैं जब महापौर का चुनाव लड़ा था तब हमने उसमें अपना ये इस, इस AQI की बात को रखा था और उसके बाद से हम लोगों ने उसको इम्प्लीमेंट किया। और मैं आपको रिजल्ट्स बता रहा हूँ कि जो सर्वेक्षण हुआ था उस सर्वेक्षण में हम लोग 60 से 13वें नंबर पे आए। सीधे जंप हमारी बहुत लंबी थी और इस पे हम लोग और सुधार के लिए काम कर रहे हैं।
और करना चाहिए, हम लोगों को करना ही पड़ेगा, इसके बिना कोई चारा नहीं है। पर पहले से बहुत बेहतर स्थिति में है, अभी भी बहुत गुंजाइश है और हम लोग आगे इससे और बेहतर करेंगे।
कितना चैलेंजिंग लग रहा है आपको जगत जी इस बार, क्योंकि हम पिछली बार की बात करें तो जैसे अक्टूबर में दिवाली थी, इस बार नवंबर में हुई है। अक्टूबर तक कहीं ना कहीं दिवाली हुई, बारिश भी पड़ गई थी, तो कहीं ना कहीं ठंडी पड़ गई थी ये सब चीज़ें। अब नवंबर में दिवाली हुई, उससे पहले थी बारिश, तो अभी तो ऐसी कुछ स्थिति नहीं। पर क्या लग रहा है जिस तरह से इस बार और ज़्यादा AQI की चेतावनी दी गई है, बढ़ सकता है, एनजीटी भी लगातार यहाँ पर डेंजरस होने की बात कर रहा है, आखिर किस तरह से पार पाया जाएगा, कितना चैलेंजिंग रहने वाला है?
देखिए, ये तो एक बड़ा चैलेंजिंग मामला तो है ही, निश्चित तौर पे है, और हम लोग इस पे प्रयास भी कर रहे हैं। अभी सबको मिलके करना होगा, मतलब हमारे जो नागरिक भी हैं, हम सबको एक अवेयरनेस भी हमको इस पर पैरेलली बहुत तेज़ी से बढ़ाना होगी। दिवाली का जो समय है, ग्यारस का जो समय है, निश्चित तौर पर लोग अपने तरीके से उसको मनाते हैं, उसके कारण भी हमारी AQI जो है वो ख़राब होती है। उसके अलावा हम लोग भी जो सफाई व्यवस्था है या हमारी जो ईंधन का जो इस्तेमाल है, गाड़ियों का जो इस्तेमाल है, जो बढ़ती हुई यातायात व्यवस्था है, उसके कारण भी ये सारी चीज़ें ख़राब हो रही हैं। हम लोग इस पर रेगुलर मॉनिटरिंग भी कर रहे हैं, इसके इक्विपमेंट्स भी हम लोग ला रहे हैं, इक्विपमेंट्स भी लगा रहे हैं, और ये एयर क्वालिटी के जो नए नए इक्विपमेंट्स आए हैं ठीक करने के लिए, उस पर भी हम लोग काम करने जा रहे हैं। हम लोग ऐसे जो जहाँ पर AQI हमारी जिस चौराहे पर बहुत ज़्यादा ख़राब होगी, जिस जगह पर बहुत ज़्यादा ख़राब होगी, वहाँ पर उसको AQI ठीक करने के लिए हम लोग उन इंस्ट्रूमेंट्स को भी प्लान कर रहे हैं, बड़ी मशीन्स लाने वाले हैं जिसको लाकर हम AQI उस तरीके से भी ठीक करेंगे। और उसके साथ साथ आम नागरिकों के साथ मिलकर अवेयरनेस प्रोग्राम के साथ, और जो कंस्ट्रक्शन के हमारे जो काम है, जो कंक्रीट का जाल था, उसको भी हम लोग ठीक करने की कोशिश कर रहे हैं धीरे धीरे। कुछ फ्लाईओवर्स के जो मैंने बताया हमारे यहाँ जो काम चल रहे हैं, उसके कारण डस्ट बहुत ज़्यादा है शहर के अंदर। जैसे ही ये फ्लाईओवर का काम धीरे धीरे ठीक होगा, AQI भी ठीक होगी, और, और जो हमारे पैरामीटर्स है उसको हम लोग ठीक करेंगे, तब जाकर ये काम हम लोगों का बन पाएगा।
जी ठीक ठीक ठीक, लौटेंगे आपके पास। पुष्यमित्र भार्गव जी हमारे साथ जुड़ गए हैं, महापौर हैं इंदौर से। पुष्यमित्र भार्गव जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका News18 Madhya Pradesh Chattisgarh पर। स्वच्छता में अव्वल नंबर वन लगातार इंदौर आ रहा है, कई सारी उपलब्धियां अपने नाम कर चुका है, पर AQI में लगातार आगे बढ़ रहा है, यहां पर तो नहीं बढ़ना चाहिए था।
नमस्कार। नहीं देखिए क्या है, ये जो ठंड का समय होता है अक्टूबर से दिसंबर तक, उस समय ज़रूर परेशानी होती है, लेकिन मैं आपके माध्यम से सभी को ये बताना चाहता हूं कि पूरे देश में pollution कंट्रोल बोर्ड ने शहरों का सर्वेक्षण कराया था, वायु सर्वेक्षण, स्वच्छ वायु सर्वेक्षण। उसमें अपनी वायु को स्वच्छ रखने के प्रयासों में इंदौर देश में नंबर वन है। लेकिन इसका ये तात्पर्य नहीं है कि हमको और काम करने की ज़रूरत नहीं है। लगातार इस मुद्दे पर, इस विषय पर बहुत गंभीरता से जनभागीदारी के साथ लोगों को साथ में लेकर काम करने की ज़रूरत है। उदाहरण के लिए वो सारी इंडस्ट्रीज जो कोल या लकड़ी के आधार पर चलती हैं, उनको हमने सीएनजी पर बदलने का काम किया है। जितने होटल्स हैं, मोटेल्स हैं जो कोयले और लकड़ी जलाकर रेस्टोरेंट चलाते हैं, उनको भी हमने सीएनजी पर कन्वर्ट करने का, स्विच करने का आग्रह किया और लोगों ने किया भी है। मैकेनाइज्ड स्वीपिंग ने शहर में धूल उड़ने से ज़रूर बहुत सारी मदद की है, लेकिन फिर भी दिवाली के समय, जैसा जबलपुर के महापौर जी भी कह रहे थे, तो चाहे दिवाली के समय हो या ठंड के समय हो, AQI सामान्यतः बढ़ता है। लेकिन अभी जिस प्रकार के प्रयास Madhya Pradesh के सभी शहरों में किए जा रहे हैं, वो चाहे रेड लाइट ऑन और इंजन ऑफ के अभियान हो या अपने ट्रांसपोर्ट के व्हीकल्स को, लोडिंग रिक्शास को ई में कन्वर्ट करने की बात हो, सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट को ठीक से करने की बात हो, इंडस्ट्रीज में लगने वाली मशीन्स को पेट्रोल डीजल बेस्ड या कोल बेस्ड इंजन से कन्वर्ट कर कर सीएनजी पे कन्वर्ट करना हो, इन सब प्रयासों में पूरे Madhya Pradesh में तेजी आई है। इंदौर में भी ऐसे कई सारे नवाचार हमने कम करने का प्रयास किया है। उसी कारण से स्वच्छ वायु सर्वेक्षण में इंदौर रहा है। लेकिन इस समय ज़रूर AQI बढ़ा हुआ है, मैं आपसे सहमत हूं।
भार्गव जी, सवाल सवाल यही है ना कि देखिए हर साल ऐसी स्थिति होती है, ऐसा तो नहीं है कि ये पहली बार हो रहा है, हर बार ऐसी स्थिति निर्मित होती है, तो आखिर पहले से तैयारियां क्यों नहीं होती हैं इसके लिए?
और वो सारे उपाय जो pollution,
जहां पर काम करना होता है वहां पर काम उतने प्रभावी ढंग से क्यों नहीं हो पाते हैं कि ऐसी स्थिति निर्मित ना हो?
नहीं, ऐसा नहीं है, इसके दो तीन कारण हैं। ये समय जो ठंड का रहता है, इस समय सामान्यतः जो हवाएं चलती वो नहीं चलती हैं, तो एक लेवल पे धूल और धुआं रुका हुआ रहता है। लेकिन इनको कम करने के जो प्रयास हैं उसमें यदि आप देखेंगे तो बहुत स्ट्रिक्टली इंदौर में किसी भी अंडर कंस्ट्रक्शन बिल्डिंग को ग्रीन नेट से कवर करना हमने अनिवार्य किया हुआ है। जो नहीं करते हैं उनके हम चालान बनाते हैं। सौभाग्य से इंदौर जिस तरीके से आगे बढ़ रहा है, अभी छोटे बड़े 21 पुल पुलियाओं का निर्माण इंदौर में हो रहा है, जो माननीय शिवराज जी ने विकास को गति देने में जो बड़े निर्णय लिए थे, उसके कारण से भी धूल उड़ने का एक कारण है। तो अब ये कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिन पर बहुत सीधे तरीके से रोक लगाया जाना असंभव है, क्योंकि निर्माण भी विकास में बहुत महत्वपूर्ण है। पर pollution कंट्रोल के लिए कचरा ना जला जाए, इसको हम स्ट्रिक्टली फॉलो करा रहे हैं। जहां निर्माण हो रहा है वहां ग्रीन कवर हो, पानी का छिड़काव लगातार सड़कों पर मैकेनाइज स्वीपिंग के माध्यम से हो रहा है। तो हम अपनी तरफ से, लोग अपनी तरफ से प्रयासों में कमी नहीं रख रहे हैं, लेकिन कुछ परिस्थिति जन्य AQI बढ़ा है, उसको कंट्रोल करने की आवश्यकता है।
एनजीटी अपनी तरफ से चेतावनी जारी कर चुका है, सबसे ज्यादा ये भारी पड़ने वाला है बुजुर्गों के लिए, बच्चों के लिए। आखिर वही मेरा सवाल है कि अब क्या? अभी तक तो जो हुआ वो वो हुआ, पर अब क्या? जिस तरह से एनजीटी भी चेतावनी दे रहा है, बहुत ज्यादा प्रभाव पड़ने वाला है बच्चों की हेल्थ पर, बुजुर्गों की हेल्थ पर, अब क्या? भार्गव जी, मेरी आवाज आपको मिल रही है?
आवाज।
ठीक है, फिर से फिर से फिर से जुड़ने की कोशिश करेंगे। किशन जी भी हमारे साथ लगातार जुड़े हुए हैं। किशन जी, आपने तस्वीरें भोपाल की भी देखी हैं, किस तरह से चाहे हम सड़कों की बात करें, चाहे हम ट्रांसपोर्टेशन की हम बात करें, गाड़ियों की रफ्तार की बात करें, या हम pollution की जिस तरह से बढ़ता pollution है उसकी बात करें, आखिर इस पर काम नगर निगम द्वारा या प्रशासन द्वारा क्यों नहीं किया जा रहा उतने बेहतर तरीके से जितना होना चाहिए?
नहीं, जैसा मैंने अभी आपको पहले बताया कि भोपाल नगर निगम ने कई स्तर पर बहुत कारगर कदम उठाए हैं और उसके अपने प्रभाव भी हैं, और मैं ये मानता हूँ कि उन प्रभाव के कारण प्रदूषण पर नियंत्रण भी पाएगा। जैसे मैंने कहा कि निर्माण की जो साइडें हैं उस पर ग्रीन नेट लगा करके धूल को रोकने का काम करना, इस प्रकार से नगर निगम ने ऐसे प्रोजेक्ट्स पे, बिल्डरों पे कार्रवाई भी की है, चालान भी बनाए हैं और भविष्य में और सख्त कदम उठाने की आवश्यकता हुई तो वो भी उठाएंगे। अगर बिल्डिंग परमिशन तक निरस्त करने की आवश्यकता हुई तो वो भी करेंगे, अगर कोई लगातार प्रदूषण को फैलाने का काम करेगा तो। एक बात। दूसरी बात कि जो ओपन तंदूर हुआ करते थे, जैसा इंदौर के महापौर जी ने भी कहा कि, और मैंने भी अपनी बात में पहले ही इस बात का जिक्र किया कि ओपन तंदूर भी प्रदूषण फैलाने का बड़ा काम करते थे, तो नगर निगम ने उनको भी प्रतिबंधित करने का काम किया है और वैकल्पिक जो स्रोत हो सकते हैं उस पर काम लोग करें, और लोगों ने किया भी। यहाँ पर भी भोपाल में भी इसका प्रभाव देखने को मिल रहा है। भोपाल नगर निगम ने अपने जो व्हीकल्स हैं उनको सीएनजी में कन्वर्ट करने का काम भी किया है और आज हमारे डोर टू डोर के सभी वाहन सीएनजी से चलते हैं। ये भी प्रदूषण नियंत्रण की दिशा में उठाया गया बड़ा एक कदम है।
रोज हमारी नगर निगम की मशीनें रोड पर डस्ट को साफ करने का काम करती, पूरा मैकेनाइज्ड कार्यक्रम चलता है, ये भी नियंत्रित करने का काम करती है। आप देखेंगे कि वाटर फॉगर भी हमारे लगातार पूरे शहर की सड़कों पर लगातार जिन क्षेत्रों में प्रदूषण ज़्यादा है या वहाँ की हवा ज़्यादा प्रदूषित हो गई है, उन क्षेत्रों में भी हमारी वो मैकेनाइज सारी मशीन फॉगिंग का काम करती, वाटर फॉगिंग का काम करती स्प्रिंकलर के माध्यम से, और वहाँ पर भी हम हवा को शुद्ध करने की दिशा में बहुत महत्वपूर्ण कदम उठा रहे हैं। रही बात, मैं भोपाल के लोगों को भी धन्यवाद दूंगा आपके माध्यम से कि भोपाल के जो हमारे नागरिक हैं उनमें पर्यावरण के प्रति विशेष जागरूकता हमने शुरू से देखी है। प्रत्येक व्यक्ति के जीवन में वृक्षारोपण एक अनिवार्य अंग सा है भोपाल वासियों के लिए, और आप देखेंगे कि शहरवासी लगातार जहां उनको जहां भी अवसर मिल जाता है वो वृक्षारोपण अपने लाइफ में करते ही करते हैं।
ठीक ठीक,
चाहे घर के बाहर भी उनको थोड़ा सा भी अगर स्पेस मिल जाए तो शहर में वो अपने घर के बाहर भी दो इंच अगर उनको दो फीट की भी जगह मिल जाती तो वहाँ भी पेड़ लगाने का काम करते हैं।
वही सवाल यही है, वृक्षारोपण की बात तो हो रही है, कई जगह पर पेड़ की कटाई होती है और कहा जाता है कि इसका हर्जाना भर दिया जाएगा और इससे कई गुना ज्यादा पेड़ फिर से लगाए जाएंगे, पर ऐसा होता दिखाई नहीं देता। तस्वीरों में तो दिख जाता है पर शायद उसका खास असर नहीं। भार्गव जी, यहाँ पर सवाल मेरा यही है कि यही पेड़ों की कटाई की अगर हम बात करें, कई जगह पर कटाई होती है, बिल्डिंग्स बन जाती हैं, दम भरा जाता है कि और नए पेड़ लगाए जाएंगे और ग्रीनरी होगी, पर ऐसी तस्वीरें कहाँ हैं? क्या सिर्फ कागजों में है? दूसरी बात, गाड़ियों की हम बात करें, आ, आ, डीजल की गाड़ियों से लगातार pollution फैल रहा है, लगातार ये कहा जा रहा है कि इलेक्ट्रॉनिक गाड़ियों को ज्यादा बढ़ावा दिया जाएगा या बहुत ज्यादा जो पुरानी गाड़ियां हो चुकी हैं उन पर रोक लगाई जाएगी। आखिर इसकी क्या स्थिति है इंदौर में?
देखिए, मैं दोनों ही बातों का जवाब आपको हमारे किए हुए काम के आधार पर देना चाहता हूं। कहीं जब निर्माण होता है तो नियम अनुसार यदि पेड़ों की कटाई छटाई होती है तो उसके ही प्रोपोर्शनेट में नए पेड़ लगाने का काम उस एजेंसी को करना पड़ता है। पर इसके अलावा हमने अपनी जिम्मेदारी निभाते हुए इंदौर में लगातार पेड़ लगाने का अभियान जारी रखा है। इंदौर ने इस बार हरियाली अमावस पर रिकॉर्ड एक दिन में एक लाख उन्नीस हजार पौधे लगाए इस संकल्प के साथ कि उनको पेड़ लगा बनाना है। तो हमने ये काम करके दिखाया है और ये इंदौर हमेशा जो काम अपने हाथ में लेता है उसको पूरा करता है। तो पेड़ों का संरक्षण और पेड़ लगाने का अभियान तो लगातार जारी है। जहां तक रही डीजल और पेट्रोल के आधार पर होने वाले pollution की बात, तो red light on engine off का अभियान इंदौर में बहुत सफल है, लोगों में इसको लेकर जागरूकता है। लेकिन आप दुनिया के सारे बड़े शहरों को आज देखेंगे तो कितना भी इंफ्रास्ट्रक्चर हो जाए, जिस प्रकार से नंबर ऑफ व्हीकल्स बढ़ रहे हैं, अब देश में और दुनिया में वो समय आ गया है कि हम अपनी डिपेंडेंसी डीजल पेट्रोल पर ख़त्म करें, साइकिल और ईवी की टू व्हीलर्स को बढ़ावा दें। इसलिए इंदौर देश का ऐसा पहला शहर बना जिसने 22 सितंबर तेईस को प्रयास करके वर्ल्ड नो कार डे मनाया और मुझे बहुत खुशी है आपसे साझा करते हुए कि ये छोटे से प्रयास से एक दिन में इंदौर में करीब 20 प्रतिशत कारें सड़कों पर कम उतरी, 16 परसेंट पेट्रोल डीजल की बिक्री कम हुई और 15 परसेंट प्रदूषण जो गैसीय प्रदूषण होता है पेट्रोल डीजल से वो कम हुआ।
जी।
तो ये ऐसे प्रयास हैं जो सबको मिलके करने की आवश्यकता है और इसी के आधार पर pollution के खिलाफ लड़ा जा सकता है।
जी, ठीक ठीक ठीक, लौटूंगी आपके पास। जगत बहादुर सिंह जी महापौर हैं जबलपुर से, वो भी हमारे साथ लगातार जुड़े हुए हैं। जगत जी, सवाल यहाँ पर यही है, जिस तरह से दम घोटू ये जो हवा हो रही है, लोगों को परेशान कर रही है, सांस लेने में दिक्कत हो रही है, अब और ज्यादा स्थितियां बिगड़ने वाली है। आखिर नगर निगम किस तरह का प्रयास कर रहा है, कैसी तैयारी है, जमीनी स्तर पर कैसी तैयारी है और कारगर कितना होगा, कितना चैलेंजिंग होगा?
हम लोग लगातार इस पे इस पे काम कर रहे हैं। अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर तीन महीने इसमें परेशानी हर बार ज़्यादा होती है। पिछले साल भी देखने को आया, हम लोगों ने बहुत सारे इम्प्रूवमेंट किए। मैंने जैसा कि पहले आपको बताया कि हम लोग साठवें नंबर पे थे आ, सर्वे में, उसके बाद हम लोग तेरह नंबर पे आए पूरे देश में। उसके बाद प्लांटेशन की बात है तो वो हम लोग बहुत तेज़ी से कर रहे हैं, लाखों की संख्या में बीजारोपण और पौधारोपण कर रहे हैं। हमारे यहाँ जो पेड़ काटने की बात है डेवलपमेंट पे, हम लोग पूरा पूरा प्रयास करते हैं कि हम लोगों को एक भी पेड़ कहीं भी काटने की ज़रूरत ना पड़े। उसके अलावा जो पेट्रोल और डीजल की बात है, आने वाले समय में हम लोगों ने बताया कि सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट के साथ मिलकर हम लोगों ने यहाँ पर 100 इलेक्ट्रिकल बसेस की परमिशन मेंबर ऑफ काउंसिल से हम लोगों ने यहाँ से बना के दी है, आगे भेजी है। तो आने वाले समय में जो हमारी जैसा हमारे दोनों महापौर जी कह रहे हैं, इसी तरीके से हम लोग पेट्रोल और डीजल को अगर आने वाले तीन से चार साल पाँच साल के अंदर हम लोगों का प्रयास ये है कि इसको हम जितना मिनिमाइज़ कर सकें, वो अगर हमने मिनिमाइज़ किया तो हमारा pollution भी बहुत कम होगा। हमारा जो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट का काम है, जब ये दौर इंफ्रास्ट्रक्चर का चलता है, जबलपुर हमारा थोड़ा पीछे था, इसमें हमको इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट का काम बहुत तेज़ी से करना पड़ रहा है और जब इंफ्रास्ट्रक्चर का काम होता है तो थोड़ा सा pollution बढ़ता है।
ठीक, समय की सर, समय की कमी है, यहीं पे विराम देना होगा।
उसमें भी जो हम लोग को एहतियात लेना है वो एहतियात हम लोग बरत रहे हैं और रेगुलर कोर्स में उसमें
आप सभी मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए।
जी।
हमारे संविधान में हर नागरिक को उसके मूल अधिकार दिए गए हैं, लेकिन सवाल यह है कि शुद्ध हवा पे जीने का अधिकार हमें कब मिलेगा, कब दम घोटू हवा से हमें आजादी मिलेगी और कब तक हमारी जिंदगी पर सांसों का संकट हावी रहेगा।